Welcome to SHUKLA STUDY POINT, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel SHUKLA STUDY POINT में। मैं शिवम शुक्ला आप सभी दोस्तों का हार्दिक स्वागत करता हूं। BA 1st semester hindi का एक Question Paper है आपका, ठीक है। आप देख सकते हैं एग्जामिनेशन जो है आपका 2023 में हुआ है जनवरी में, ठीक है। आइए hindi kavya का आपका Question Paper है, तो जी आपका अधिकतर विश्वविद्यालय में hindi kavya ही पढ़ना, अधिकतर क्या लगभग सभी विश्वविद्यालय में सिलेबस सेम ही रखा गया है। तो ये hindi kavya का जो Question Paper है आपके विश्वविद्यालय के लिए भी important हो सकता है, क्योंकि आप में भी ऐसे प्रश्न आएंगे। hindi kavya का Question Paper आप देख लीजिएगा, 75 नंबर का पूर्णांक था, 3 घंटे का पेपर हुआ है। खंड का खा गा इस प्रकार से बटा हुआ है, ये चर्चा करने का प्रयास करते हैं। पहला प्रश्न आप देखिएगा, आपसे पूछा गया था। पहला प्रश्न है कि निम्नलिखित सभी प्रश्नों के उत्तर दीजिए। आपसे यहाँ पर सभी प्रश्नों के उत्तर आपसे कह रहा है कि देना है। 5 क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे, एक एक, एक नंबर का एक एक प्रश्न है, 5 नंबर यहाँ से आपको मिलने हैं, ठीक है। पहला प्रश्न आपसे पूछा गया कि कवि प्रिया के रचनाकार कौन है? तो कवि प्रिया केशवदास की रचना है। केशवदास रीतिकाल के कवि हैं। रीतिकाल में भी आपको बता दूं कि रीतिबद्ध शाखा से जुड़े रहे हैं केशवदास, ठीक है। र-, जो है रामचंद्रिका रचना इनकी बड़ी फेमस है, छंदों का अजायब घर कहलाती वह रचना, और कठिन काव्य के प्रेत भी केशवदास कहे जाते हैं, क्योंकि इन्होंने, अ, खूब ज़्यादा जो है, अ, छंदों का प्रयोग किया, इसलिए इनको छंदों का प्रेत कहा जाता है। अगला प्रश्न आपसे पूछा गया, कामायनी महाकाव्य मतलब कामायनी के रचनाकार कौन है? तो कामायनी एक महाकाव्य है, ये बात ध्यान रखिएगा। ये छायावाद की रचना है कामायनी, जिसको लिखा छायावाद के प्रवर्तक, अ, जो है जयशंकर प्रसाद जी ने। छायावाद के ब्रह्मा भी कहे जाते हैं, छायावाद के 4 स्तंभों में से एक भी हैं प्रसाद पंत निराला, महादेव वर्मा, ये छायावाद के 4 स्तंभ हैं। चले आगे देखते हैं, अगला प्रश्न आपका आ चुका है, अ, छठ, तीसरा नंबर प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। प्रश्न है कि वरदे वीणावादिनी वरदे कविता के रचनाकार का नाम क्या है? फटाफट से बताएंगे। तो वरदे वीणावादिनी वरदे कविता के रचनाकार जो हैं उनका नाम है सूर्यकांत त्रिपाठी निराला। ये बात ध्यान रखेंगे। छायावाद के, अ, जो है महेश यानी विष्णु कहे जाते हैं वो, ठीक है, ये बात आप ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन आप देखिएगा, अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, अ, देखेंगे। चौथा नंबर प्रश्न है, कलगी बाजरे की जो रचना है ये कविता किसकी है? तो ये कविता कलगी बाजरे की किसका है? सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय की रचना है। ये बात आप थोड़ा सा ध्यान रखेंगे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं और भी चीज़ों को जानने का प्रयास करते हैं। अगला प्रश्न पांचवा नंबर आपसे प्रश्न पूछा गया था कि अकाल और उसके बाद कविता के रचनाकार कौन है? तो अकाल और उसके बाद ये नागार्जुन की रचना, किसकी रचना है भाई? नागार्जुन की रचना है। नागार्जुन जो है इनको बाबा की उपाधि भी दी गई थी, ये बात ध्यान रखेंगे, ठीक है। चले और भी कई सारी उपाधियां इनकी हैं। अगला प्रश्न आप देखिएगा, खंड ख से आपसे प्रश्न पूछा गया था, ये अभी कल ही आपका पेपर हुआ है, ठीक है, ये बात ध्यान रखेंगे। प्रश्न है आपका कि निम्नलिखित में से किन्हीं 6 प्रश्नों के उत्तर दीजिए और किसी भी प्रश्न के उत्तर हेतु आपको 250 शब्दों से अधिक का प्रयोग नहीं करना है, ये बात भी बताई गई है। यानी कि आपको प्रश्नों के उत्तर को 250 शब्दों में लिखना है। लघु उत्तरीय टाइप के प्रश्न है, छः छः नंबर का एक प्रश्न, इस प्रकार से आपको, अ, अ, 30 नंबर मिलेंगे। प्रश्न आपका आ चुका है, कि सगुण कवि और उनके काव्य पर प्रकाश डालिए। सगुण कवि यानी कि जो सगुण भक्त शाखा से जुड़े रहे हैं। अब सगुण में कृष्ण भक्त शाखा और राम भक्त शाखा दोनों आती हैं। निर्गुण में आपकी ज्ञानाश्री और प्रेमाश्री आती है। ज्ञानाश्री कबीर दास, प्रेमाश्री मलिक मोहम्मद जायसी, कुतुबन मंझन, ठीक है, और शेख निसार, ये सब आते हैं, मुल्ला दाऊद वगैरह, ठीक है। कबीर दास वाले में आपके आते ही हैं जो निर्गुण वाले परंपरा से हैं, निर्गुण में भी ज्ञानाश्री वाले, ठीक है। इसके बाद में आप देखेंगे जो आपका सगुण भक्ति शाखा, उसमें आपके जो है तुलसीदास जी राम भक्त शाखा से जुड़े रहे हैं और कृष्ण भक्त शाखा से जुड़े रहे हैं सूरदास जी। और सूरदास के के गुरु वल्लभाचार्य, आपको पता होगा, उनके जो लड़के थे विट्ठलनाथ, उनके पुत्र विट्ठलनाथ जो थे, उन्होंने अष्टछाप के कवियों का संग्रह भी किया था। तो वो सारे के सारे अष्टछाप के कवि कृष्ण भक्ति परंपरा से जुड़े रहे। तो ये सब सगुण भक्ति शाखा है, ठीक है। तो ये आप थोड़ा सा ध्यान रखेंगे, मैंने आपको ऑलरेडी बताया भी है। तो सारा प्रश्न आपका हो जाता, कोई दिक्कत की बात नहीं। मैंने एक एक प्रश्न को आपको विस्तार समझा। 2022 वाला model paper अगर आप देखेंगे या महासंग्राम वीडियो देखेंगे, सारी कविताओं की व्याख्या आप देख लीजिएगा, सबकी मैंने करवा दी है, आसानी से हो जाता। अगला प्रश्न आपसे पूछा गया, छायावाद की प्रवृत्तियों की समीक्षा कीजिए। छायावाद की प्रवृत्ति से लेकर के प्रगतिवाद, प्रयोगवाद और आदिकाल से लेकर के मैंने आधुनिक काल के समस्त कालखंडों के प्रवृत्ति विशेषताओं को मैंने बता दिया है, तो आप लोगों ने अगर नहीं देखा तो देख लीजिएगा। अगला प्रश्न आप देखते हैं, अमीर खुसरो के काव्य का सामान्य परिचय दीजिए। अमीर खुसरो के काव्य के सामान्य परिचय पर भी मैंने चर्चा कर दी है, आप लोगों ने देखा भी होगा। अगला प्रश्न आप देखेंगे होंगे model paper में, प्रश्न है कि रामचरितमानस के अयोध्या कांड का मूल्यांकन कीजिए। मोस्ट important प्रश्न, इस पर भी चर्चा हो चुकी है। अगला क्वेश्चन आप देखते हैं, अगला प्रश्न आपका आ चुका है, कबीर के द्वारा दिए गए गुरु के वर्णन की विशेषताओं पर प्रकाश डालिए। ये भी बहुत महत्वपूर्ण है, इस पर भी मैंने आपको बताया था, ये भी प्रश्न आपका important है। अगला क्वेश्चन आप देखेंगे, कबीर बिहारी के काव्य का मूल्यांकन कीजिए, मोस्ट important प्रश्न है, इस पर भी चर्चा हो चुकी है। अगला प्रश्न आपसे पूछा जा सकता है कि मतलब पूछा गया था और आपकी परीक्षा में आ सकता है कि भारतेंदु हरिश्चंद्र कृत मातृभाषा पर प्रेम आधारित दोहों की समीक्षा कीजिए। तो ये आपके पाठ्यक्रम में ही संकलित है। मातृभाषा पर जो निज भाषा उन्नति है, सब उन्नति को मूल, बिन निज भाषा ज्ञान के मिटे नहीं को सूल, इस प्रकार से लिखा है, ठीक है। तो ये आपको पता ही होगा। अगला प्रश्न है आपका, शोध की परिभाषा दीजिए। शोध की परिभाषा भी मैंने आपको बताई है। model paper अगर आप उठा करके देखेंगे तो सारे चीज़ें आपको दिखाई पड़ जाएंगी। अगला प्रश्न आप देखिएगा, छायावाद कवियों के नाम बताइए। छायावाद के कवियों के नाम, छायावाद के कवि तो चार कवि मुख्य फेमस हैं। तो छायावाद के जो चार कवि हैं वो एक कवित्री है, मतलब तो आप देखते हैं जैसे प्रसाद पंत निराला हो गए, तीन कवि हो गए, और एक जो है इस जो है महादेवी वर्मा जी। तो ये छायावाद के चार स्तंभ है, मोस्ट important. देखिए अगला प्रश्न आपसे पूछा गया, कबीर दास के गुरु का क्या नाम था? कबीर दास के गुरु का नाम था भाई रामानंद। क्या नाम था? रामानंद इनके गुरु थे। क्लियर? तो ये बात ध्यान रखेंगे। तो इस प्रकार से तमाम सारे प्रश्न आपकी परीक्षा में बन सकते हैं।
आगे देखेंगे अगला प्रश्न आपका आ चुका तीसरा नंबर प्रश्न है, भक्ति काल के निर्गुण कवि और उनके काव्य की समीक्षा कीजिए। मोस्ट और मोस्ट important ये प्रश्न दस नंबर का प्रश्न था, तो चाहे ये प्रश्न करो तीन नंबर और चाहे अथवा करके दूसरा आपको दिया गया ये भी आप कर सकते हो, दस नंबर का प्रश्न है। भारतेंदु युग के काव्य की समीक्षा कीजिए। भक्ति काल के निर्गुण काव्य और उनके काव्य के बारे में मैंने बताया, उनकी समीक्षा भी बताई है, और भारतेंदु युग के काव्य की समीक्षा भी मैंने चर्चा करी है, तो ये दोनों प्रश्न आप हो सकते हैं बड़े आसानी से। तमाम प्रकार के सारे कालखंडों पर मैंने चर्चा कर दी है। अगला प्रश्न आप देखते हैं, निम्नलिखित की संदर्भ मतलब की संदर्भ सहित आपको व्याख्या करनी है, दस नंबर का ये भी प्रश्न है। आइए देखते हैं क्या व्याख्या करने को लेकर के आपसे प्रश्न पूछा गया है। प्रश्न आप देखेंगे यहाँ पर है आपका कि हसीब खेलिबा हसिस से खेलिबा धरिबा ध्यान अहिनिस कहिबा ब्रह्म ज्ञान हरे सले हरे खेले ना करे मन भंग ते निश्चल सदा नाव के संग। ये जो है गोरख बाणी जो है पीताम्बर दत्त बड़थ्वाल द्वारा संपादित, उसी से रिलेटेड है ये दो है दोनों, ठीक है, गोरखनाथ के हैं, ठीक है, ये बात ध्यान रखेंगे। इसकी व्याख्या मैंने बताई गोरखनाथ वाली, तो आप देख लीजिएगा वीडियो प्लेलिस्ट में आपको सारी व्याख्या मिल जाएगी, तो उसमें आपको ये व्याख्या मिल जाएगी। अगर मान लेते हैं जिनको नहीं पता है तो उसके स्थान पर ये दूसरे वाले ये भी प्रश्न आपको दिया गया था, ये भी आप कर सकते थे। प्रश्न क्या है कि लोभ न राम ही राज कर भरतु प्रिय, मतलब कि बहुत लोभ न राम ही राज कर बहुत भरत पर प्रीत, और मैं बड़ छोट विचार जिए करत रहो नृप नीति। ये जो है भगवान जो है एक प्रकार से आप देखते हैं ये रामचरितमानस का एक प्रकार से ये दोहा है, ठीक है, ये आपके पाठ्यक्रम में संकलित दोहा है। ये मैंने पूरी व्याख्या जब रामचरितमानस का जो आपके पाठ्यक्रम में जो कुछ अंश संकलित है तो उसके बारे में मैंने व्याख्या बताई है, ठीक है। तो लोभ न राम ही राज कर बहुत भरत पर प्रीत, मैं बड़ छोट विचार जिए करत रहो नृपनीति। यानी राजा दशरथ यहाँ पर अपनी व्यवस्था को बताते हुए कहते हैं रानी कैकेयी से, उसी का वर्णन है। पूरी व्यवस्था और पूरी जो है एक प्रकार से अच्छे तरीके से विस्तार से मैंने बताने का प्रयास किया है। आप अगर आप देखेंगे प्लेलिस्ट में तो सारी चीज़ों की व्याख्या नहीं, हर एक चैप्टर की व्याख्या बता दी है, और यहाँ पर जितने भी पूछे गए सब की व्याख्या मैंने ऑलरेडी बता चुका हूँ। अगला क्वेश्चन, अगला प्रश्न आप देखिएगा। अगला जी ये वो उसी समय का प्रसंग है जब महारानी कैकेयी जो है राजा दशरथ से दो वरदान मांगती हैं, तो उसी समय है, ठीक है। वो कहते हैं कि रा, राम लोभ न राम ही राज करे, यानी राम को राज का कोई लोभ नहीं है, ठीक है। भरत के प्रति मेरा प्रेम भी बहुत ज़्यादा है, भरत को भगवान राम भी प्रेम करते हैं, ऐसी बात नहीं कि वो उसमें कोई द्वेष है। अगर उनको एक बार भी मैं अगर मना कर दूंगा तो उसमें कोई दिक्कत नहीं, लेकिन ये राम को वनवास जाना ये थोड़ा सा खटक रहा था, इसी बात को लेकर के चर्चा पर चर्चा है, चर्चा मैंने करी है, आप देख लीजिएगा विस्तार से। अगला प्रश्न हम देखते हैं, निम्नलिखित की संदर्भ सहित आपको व्याख्या करनी, दस नंबर का यही प्रश्न है। सतगुर समान को सगा सोधी सही न दाति हरजी सावन को हितु हरिजन सही न जात, ये कबीरदास का दोहा है, ठीक है। ये सतगुरु को बताते हैं कि सतगुरु के समान कोई सगा नहीं है, ठीक है। पूरी चीज़ों के बारे में बताते हुए इन्होंने कहा सतगुरु को एक प्रकार से ब्रह्म से भी बढ़कर बताने का प्रयास किया है। अगर ये प्रश्न आपको नहीं पता तो अथवा करके दूसरे की व्याख्या आप कर सकते थे। अथवा दिया है कि मेरी भव बाधा हरो राधा नागरी सोए, जातन की झाई परे श्याम हरित दुति होए। ये बिहारी की जो है एक प्रकार से दोहा है, बहुत ही फेमस दोहा है, शुरुआती दोहा है कि मेरी भवबाधा और राधा नगर सोए। महारानी राधा जी की एक प्रकार से वंदना की गई है, ठीक है, कि जातन की झाई जिनकी एक प्रकार से एक प्रकार से दरस मात्र से ही जो है एक प्रकार से सारे जो है पाप से मुक्ति और सब कल्याण हो जाता है, भवसागर से नैया पार हो जाती है। तो इस प्रकार से तो मेरी भवबाधा और राधा नागर सोए, मैं उस राधा की को प्रणाम करता हूँ। इसके कई अर्थ भी हैं, इसके सारे अर्थ को तीनों चारों अर्थों के बारे में तीन अर्थ मैंने बताए थे इसके, आप वीडियो देखिएगा। ये पहला दोहा ही है, पहले दोहे में भी विस्तार से मैंने समझा दिया। अगला प्रश्न आप देखते हैं, छठवां नंबर आपका प्रश्न पूछा गया था कि निम्नलिखित किस साथ संदर्भ सहित व्याख्या करनी, ये भी दस नंबर का प्रश्न था आपसे। देखिए प्रश्न आपसे पूछा गया कि कौन तुम, प्रश्न क्या है, कौन तुम संसृत जल ने तीर तरंगों से फेंकी मणि एक कर रहे निर्जन का चुपचाप प्रभा की धारा से अभिषेक। ये एक प्रकार से श्रद्धा मनु के बीच की वार्ता आपको यहाँ पर दिखाई पड़ रही है। और ख़ास करके ये जो है जयशंकर प्रसाद की रचना जो कामायनी है, उसी कामायनी से ये उद्धृत है। इसकी व्याख्या मैंने आपको बता रखी है, आप लोग देख लीजिएगा जा करके। अथवा करके आपको दिया गया है, अथवा करके आपको दिया गया कि हम नदी के दीप हैं, हम नहीं कहते कि हमको छोड़कर स्रोत श्विनी बह जाए, ठीक है। इसके अलावा और भी चीज़ें यहाँ पर आप देख सकते हैं। वह हमें आकार देती है, हमें कोण गलियाँ अंतरीप उभार सैका सैकत कूल सब गोलाइयाँ उसकी गढ़ी है, माँ है वह है इसी से हम बने। यज्ञ की रचना नदी के दीप से उद्धृत है। तो एक प्रकार से इतनी कविताएँ आपसे पूछी गई थी जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण थी। मैंने विस्तार से आपको सारी चीज़ों को समझा दिया। निश्चित तौर पर आपके समझ में सारी बातें आ गई होंगी और यही क्वेश्चंस आपकी परीक्षा की दृष्टि से महत्वपूर्ण है। अगर आ, आप राम मनोहर लोहिया अवध विश्वविद्यालय की परीक्षा देने जा रहे हैं या अन्य किसी विश्वविद्यालय की परीक्षा देने जा रहे हैं जिसमें लिखित टाइप की परीक्षा हो रही है तो उसके लिए बहुत महत्वपूर्ण होगा यह लेक्चर। तो आप इस वीडियो को देख करके जाइएगा। इसमें जो प्रश्न है इनके सारे उत्तर तो मैंने ऑलरेडी बताए हुए हैं, तो मॉडल पेपर आप 2022 वाला और 2023 वाला दोनों देख लीजिएगा, वो बहुत हेल्पफुल होगा आपके लिए, ठीक है। और आपको बता दूं कि आपके यूनिवर्सिटी का जो भी Question Paper आपका होगा वो हमारे नंबर इक्यानबे इकसठ तिरानबे साठ बासठ, ये मेरा व्हाट्सअप नंबर है, इसी पर आप लोग व्हाट्सअप कर दीजिएगा, ठीक है। किसी भी विश्वविद्यालय का पेपर होगा तो आसानी से आप उसको मैं उस पर चर्चा करूंगा, डिस्कशन करूंगा, ठीक है। तो कोई दिक्कत की बात नहीं है, आप आसानी से बता सकते हैं। क्लियर? आगे बढ़ने का प्रयास करते हैं और भी चीज़ों को जानने का प्रयास। एक बार जितने भी लोग देख रहे हो फटाफट से वीडियो को लाइक और शेयर अवश्य कर दीजिएगा, यही मैं आपसे बार बार रिक्वेस्ट कर रहा हूँ। तो ये सारे के सारे प्रश्न आप लोगों ने देख लिया है, ठीक है।
तो ये आपसे कुछ प्रश्न पूछे गए थे, इनकी व्याख्या मैंने मतलब कि इनकी चीज़ों को बताई है, व्याख्या मैंने ऑलरेडी बता रखी है। और जो बड़े क्वेश्चन हैं इनकी भी क्वेश्चंस के उत्तर को भी मैंने model paper में बता रखा है। महासंग्राम वीडियो में आप देखेंगे तो तमाम सारे वीडियो के उत्तर आपको मिल जाएंगे। तो इस प्रकार से महासंग्राम वीडियो और model paper 2022 वाले अगर आप देख लेते हैं तो आपके लिए बहुत हेल्पफुल होगी वो सारे। और ये सारे प्रश्नों के उत्तर मैंने जो बताने लायक थे मैंने आपको बता ही दिए। तो ये hindi का Question Paper था, ये बात आप ध्यान रखेंगे। ये लखनऊ में कोई विश्व यूनिवर्सिटी है उसी का ये पेपर है, अ, शायद मेन लखनऊ विश्वविद्यालय का है या नहीं है, लेकिन लखनऊ के आसपास की ही यूनिवर्सिटी है, उसी का पेपर है, ये बात ध्यान रखेंगे, ठीक है। चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Good night, I love you.